चलिए, मुहूर्त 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 ट्रेडिंग खत्म हो चुका है। मार्केट एज एक्सपेक्टेड थोड़ा सा गैप अप ओपन होके पहला पंद्रह मिनट कैंडल के बाद वॉल्यूम सकटअप हो गया और साइडवेज में जाके क्लोज किया है। अब कल के लिए हम कैसे प्लान कर सकते हैं? कल थर्टीन ऑफ नवंबर होने वाला है, परसों हमारा छुट्टी है, कल फिर Nifty का एक्सपायरी होने वाला है। तो कल के लिए हम कैसे bank nifty और Nifty को प्लान कर सकते हैं, फिर Nifty का भी लेवल्स हम लास्ट में डिस्कस कर देंगे, तो पूरा ये वीडियो में देखेंगे। And once again happy Diwali to all of you. चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो को एंड तक देखिए, इनकेस अच्छा लगता है तो do like share and subscribe. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel the Bengal trader. I hope you guys are doing well. अच्छा, bank Nifty से स्टार्ट करेंगे, ज्यादा सिंपल, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं रखेंगे, सिंपल रखेंगे एनालिसिस को। कैसे, हमें इतना पता है bank Nifty के पास नीचे बहुत बड़ा, बहुत दूर एक इंबैलेंस पड़ा हुआ है, बहुत अच्छी बात है, नीचे आ सकता है मार्केट। तो कल के लिए हम ट्रेंडिंग डे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। उसका एक और रीजन यही है कि कल बहुत सारे रिटेल मार्केट में पार्टिसिपेट नहीं करने वाले, तो कल मार्केट क्या करता है ना, रिटेल से जितना हो सके रिटेल को पैसा ना देने की कोशिश करते हैं। तो कल पार्टिसिपेट मार्केट पर जरूर कीजिएगा, कल हम एक ट्रेंडिंग मार्केट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या प्लान करेंगे, similar kind of action. Bank Nifty आज का जो लो और हाई सबसे इंपॉर्टेंट है, जैसे तोड़ेगा हम वहां पर ट्रेंडिंग का ही एक्सपेक्टेशन करेंगे। सिमिलर, कोई यहां पे कॉम्प्लिकेशंस की जरूरत नहीं। जो जहां जो आज का जो हाई है वो बहुत अच्छा जगह से एक घुमा है, open is equal to high बना है, एक वीकनेस का हल्का पतला शो हुआ है। एंड फोर्टी थाउजेंड जीरो फिफ्टी के आसपास के, forty four thousand zero fifty के आसपास ही एक अच्छा पहले वाला एक रिजेक्शन था, तो उसी जगह के आसपास से आज भी एक रिजेक्शन हमें देखने को मिला है। तो कल अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, हम इनकेस मान लेते हैं कि bank Nifty फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होके जैसे ही ये रेंज को तोड़ेगा, एक कैंडल क्लोज करेगा, डिफेंसिव एंट्री एक्टिवेट हो जाना चाहिए, एक कैंडल जैसे निकलेगा बैलेंस एंट्री एक्टिवेट हो जाना चाहिए। और इनकेस अगर आपको छोटा सा वीक बनाता हुआ नीचे देखने को मिले तो एग्रेसिव एंट्री भी आप कर सकते हैं। मैं वहां पे पर्सनली उसी तरीके से ट्रेड करना पसंद करूंगा। और एक बार हमारे दिशा में कल अगर मार्केट थोड़ा सा नीचे आ गया तो मैं तीन बजे तक वेट करूंगा, मार्केट को पूरा ट्रेंडिंग होने का ही मैं एक्सपेक्ट करूंगा। हो सकता है ट्रेंडिंग हो जाए, हो सकता है थोड़ा साइडवेज होकर ट्रेंडिंग हो जाए, लेकिन मेरा एक्सपेक्टेशन ट्रेंडिंग ही रहेगा। उसके बाद मेरा एसएल जाएगा, I am happy to give the SL to the market, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा फ्लैट ओपन होकर नीचे आने का plan. In case flat open हुआ और ऊपर जा रहा है तो क्या करेंगे, फ्लैट ओपन होके ऊपर जाएगा, ऊपर जाके forty four thousand zero fifty के ऊपर कैंडल क्लोज करेगा ग्रीन कलर का और उसके ऊपर निकलेगा तो ही मैं ट्रेड करूंगा, अदरवाइज नहीं। कैंडल सस्टेन करके निकलेगा तो ट्रेड करूंगा, अदरवाइज नहीं। हो सकता है एक ट्रैप भी ये बहुत स्मूथली प्ले कर दे, ठीक है। तो इसीलिए एग्रेसिवनेस में मैं ऊपर साइड में एंट्री नहीं करूंगा, एग्रेसिव में शॉर्ट कर सकता हूं, लेकिन ऊपर में कैंडल क्लोज होगा then only I am going to short buy the market, ठीक है। अच्छा, अब मान लेते हैं गैप अप या गैप डाउन ओपन हो जाता है, जिसका पॉसिबिलिटीज कम है। इनकेस अगर गैप अप ओपन हो जाता है तो मैं फिर से सेकंड हाफ तक मार्केट को देखना पसंद करूंगा, क्या कर रहा है नहीं कर रहा है, because ऊपर में इसके पास प्रॉपर बेस नहीं है तो एक नया लेवल्स क्रिएट कर सकता है मार्केट कल के लिए, तो गैप अप पे थोड़ा मुश्किल होगा। और अगर in case gap down open होता है तो कहां पे ओपन होता है गैप डाउन, क्या बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन होता है तो फिर हम कुछ कर नहीं सकते because एक मूवमेंट हो चुका होगा। और इनकेस अगर छोटा मोटा गैप डाउन ओपन होता है तो मैं वेट करूंगा दो सेटअप का, या तो कंटिन्यू कर जाए, पहला पंद्रह मिनट का कैंडल बहुत अच्छा खासा बेयरिश मिल जाए, उसके नीचे निकल जाए तो I am gonna short, otherwise कोई डे हाई का लिक्विडिटी मुझे मिल जाए, ग्रैब कर ले तो I am gonna short the market, ठीक है। तो ये हो जाना चाहिए bank Nifty का सिंपल प्लान ऑफ एक्शन कल के लिए। अच्छा, अब देखेंगे एक बार Nifty को, Nifty में हम कहां से क्या ट्रेड कर सकते हैं। Similar kind of action, Nifty भी ये जो लेवल है, Nifty का ये जो लेवल है, कहीं ना कहीं एक पुराना वाला बेस था, उसी के जगह के आसपास से open is equal to high बना के घूम रहा है। और open is equal to high, open is equal to low को पब्लिक भूल जाता है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, because यहाँ पे आपको एक प्रॉपर बेयरिशनेस या बुलिशनेस का स्ट्रेंथ देखने को मिल जाता है। तो open is equal to high हो चुका है, बेयरिशनेस आ चुका है मार्केट में। कहीं ना कहीं अब मैं दोनों चीजों का वेट करूंगा। Similar plan of action just like bank Nifty, flat open होगा, जैसे आज का लो तोड़ेगा मैं वहां पे शॉर्ट करूंगा। अच्छा, फ्लैट ओपन होकर आज का लो रिस्पेक्ट करके ऊपर जा रहा है, इसके ऊपर 19,550 के ऊपर कैंडल क्लोज करेगा आज के हाई के ऊपर और उसके ऊपर निकलेगा तो ही मैं छोटा क्वांटिटी बाई कर सकता हूं, वो भी छोटा, ज्यादा बड़ा नहीं, because नीचे में बहुत ज्यादा इंबैलेंसेस पड़ा हुआ है, एफवीजीज पड़ा हुआ है। तो ये सारे चीज आपको देखना पड़ेगा। देख रहे हैं ना आप, Nifty में यहाँ पे एफवीजी पड़ा हुआ है, एक फेयर वैल्यू गैप पड़ा हुआ है, मैं यहाँ पे प्रॉपरली एक बार मार्क कर देता हूँ। Nifty में यहाँ पे एक फेयर वैल्यू गैप पड़ा हुआ है, बहुत प्रॉपर, ठीक है। Similar kind of story bank Nifty में भी यहाँ पे एक फेयर वैल्यू गैप पड़ा हुआ है, बहुत प्रॉपर। तो ये सारे price अपने ये सारे जगह तक बहुत ईजिली आ सकता है, क्योंकि अब मुहूर्त का चांस हो चुका है, कहानी खत्म हो चुका है। अब मार्केट क्या करेगा ना, price अपने अकॉर्डिंगली, अपने कैरेक्टरिस्टिक्स के अकॉर्डिंगली प्ले आउट करेगा। इमोशंस ठीक है, चल हो गया है, दिवाली मुहूर्त सब कुछ हो गया, अब price पे फोकस करते हैं, ठीक है, ओके, ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक नहीं होंगे, we will be open to negotiate with the market, ठीक है। अच्छा, अब ये हो जाएगा फ्लैट ओपन होकर ऊपर और नीचे का। इनकेस गैप अप या गैप डाउन अगर ओपन होता है तो हम कैसे ट्रेड करेंगे, एक सेकंड। अगर गैप अप ओपन हो जाता है तो मैं सिमिलरली वही इग्नोर करूंगा मार्केट को। थोड़ा सा ऊपर 19,650 के आसपास हमें एक ऑर्डर ब्लॉक मिल सकता है, तो तब तक मैं वेट करूंगा, क्या कर रहा है नहीं कर रहा है मैं देखना पसंद करूंगा। और इनकेस अगर गैप डाउन ओपन होता है कहां पे, एफवीजी के आसपास, तो कुछ कर नहीं सकते। कोई अच्छा खासा हमें प्रॉफिट बुकिंग का सेटअप अगर ग्रीन साइड का कैंडल में दिख जाएगा तो छोटा सा क्वांटिटी बाई करके गैप तक एक बार टारगेट ले सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर करूंगा। और अगर छोटा मोटा गैप डाउन ओपन हो रहा है ये सारे जगह के आसपास, तो वही करूंगा। जैसे bank Nifty में मेरा प्लान था कि पहला कैंडल के नीचे जैसे निकलेगा we are gonna short, I am gonna short. Otherwise कोई अगर मुझे लिक्विडिटी मिल जाएगा, लिक्विडिटी को अपसाइड का ग्रैब करके जैसे रेंज में आएगा I am going to short. तो मैं भी आप लोगों को यही एडवाइस करने वाला हूँ, ठीक है। अच्छा, एक बार फिर Nifty देख लेते हैं, सिमिलर काइंड ऑफ स्टोरी, हर एक कैंडल, हर एक हर एक जो इंडेक्स है अब सिंक्रोनाइज्ड वे में आ चुका है। फिर Nifty भी सिमिलर जो इसका लेवल था बहुत अच्छा खासा लेवल, ये जगह के आसपास से open is equal to high हुआ है। और यहाँ पे देखिए चांस तो करने के मतलब थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश किया भी, लेकिन बजाज ऑटो बहुत सारे स्टॉक्स में प्रॉफिट बुकिंग आ गया और फिर Nifty वहां तक जा नहीं पाया। तो कहीं ना कहीं ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इसको मैं यहां से मार्क कर देता हूं। तो कल अगर फिन Nifty में भी सिमिलर ट्रेंडिंग डे ही मैं एक्सपेक्ट करने वाला हूं। फ्लैट ओपन होगा, नीचे आएगा, जैसे ये जोन के नीचे निकलेगा I am going to short. Flat open होकर ऊपर जाएगा, मैं वेट करूंगा, कैंडल क्लोज करेगा, उसके ऊपर निकलेगा आज का हाइस के ऊपर, तो जाके मैं छोटा क्वांटिटी बाई कर सकता हूं priceaction पे छोटा, और ये 19,750 तक का टारगेट के लिए। अच्छा, in case gap up open होता है मैं इग्नोर करूंगा, गैप डाउन ओपन होता है फिर Nifty में भी एफवीजी पड़ा हुआ है, गैप डाउन ओपन होगा एफवीजी के सामने कुछ कर नहीं सकते, मूवमेंट हो चुका होगा, सेकंड हाफ में देखेंगे। अदरवाइज छोटा मोटा गैप डाउन या तो डे हाई का लिक्विडिटी मुझे मिल जाएगा तो मैं वहां पे शॉर्ट करूंगा, अदरवाइज कंटिन्यूएशन पे मुझे मिलेगा तो मैं वहां पे छोटा क्वांटिटी शॉर्ट करके, क्योंकि कंटिन्यूएशन पे आरआर थोड़ा घटिया रहेगा तो क्वांटिटी को कमा के छोटा क्वांटिटी से शॉर्ट करेंगे ताकि बड़ा मूवमेंट अगर आए भी तो मिस आउट ना हो जाए, ठीक है। तो याद रखिए जब भी आपके फेवर में आरआर नहीं आता है तो क्वांटिटी को कमा दीजिए, क्वांटिटी को घटा दीजिए। इससे क्या होगा, इनकेस बहुत बड़ा मूवमेंट आ जाएगा तो आपको खराब नहीं लगेगा, आप सोचेंगे चलो कुछ ना कुछ मैंने लिया, और इनकेस आरआर अच्छा आ गया तो do with your actual size quantity sizing, तो उसमें क्या हो जाएगा, आपको बहुत अच्छा प्रोबेबिलिटी मिल जाएगा। तो ये सारे लेवल्स हो जाएंगे कल थर्टीन्थ ऑफ नवंबर के लिए। I hope आपको लेवल्स अच्छा लग गया, अगर अच्छा लग गया तो प्लीज एक like share और subscribe कर दीजिए। और दिवाली का ऑफर आप लोगों के लिए मैंने 24 घंटे के लिए कूपन डाल दिया है, एडवांस वाले, अ, mentorship प्रोग्राम पे जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। 24 घंटे रहेगा दिवाली का कूपन कोड, ठीक है, और वो भी 100 स्टूडेंट्स तक ही मैं उसका, अ, मतलब इस्तेमाल कर पाएंगे पहले, अ, 100 स्टूडेंट्स। तो जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। आप लोग बहुत बार बोल रहे थे कि दिवाली में कुछ स्पेशल ऑफर लाइए, तो लीजिए स्पेशल ऑफर आ चुका है दिवाली का। नीचे एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, आईओएस का, गूगल का, प्ले स्टोर का और वेबसाइट का, जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। तो चलिए वीडियो को यहाँ पे खत्म करते हैं, मिलेंगे कल। ठीक से ट्रेड कीजिएगा, कल जरूर पार्टिसिपेट कीजिएगा मार्केट पे, एक ट्रेंडिंग मार्केट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, take care and bye bye, and once again happy Diwali to you and your family members.